दोस्तों अगर आप भी MS Dhoni और ऋतुराज Gaikwad को बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों चेपोक के मैदान में Dhoni के बाद इकलौते कप्तान बनकर मुकाबले को जीतकर ऋतुराज Gaikwad भावुक हो गए और अपनी जीत को Dhoni के कदमों में समर्पित कर इस खिलाड़ी ने जो कहा ना, वो सुनकर शायद आपको भी अपने कानों पर विश्वास नहीं होगा। आखिरकार दोस्तों ऋतुराज Gaikwad ने क्या कुछ कहा, उनके बयान का पूरा वीडियो आपके सामने रखने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, ऋतुराज Gaikwad, जडेजा और सुरेश रैना में Dhoni के अलावा सबसे बेहतर कप्तान कौन है csk का? नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों 2024 के सीजन का पहला मुकाबला चेन्नई और RCB की टीम के बीच में चेपोक के ऐतिहासिक मैदान में खेला गया। मुकाबले को जीतने के लिए दोनों टीमें कितनी ज्यादा तैयार थी शुरुआती दौर में ही पता चल गया था। RCB के कप्तान faf du plesis ने टॉस जीतकर टीम के लिए बैटिंग चुनी और बैटिंग चुनकर खुद ही 35 रन की ताबड़तोड़ पारी खेल ही रहे थे कि दोस्तों मुस्तफिजुर का शिकार बने और केवल वही नहीं बल्कि दो दो खिलाड़ी मुस्तफिजुर के इस ओवर में आउट हो गए थे और मैक्सवेल को दीपक चहर निकल गए। Dhoni का मायाजाल ही कुछ ऐसा था कि Virat Koli भी दोस्तों रहाणे के हाथों कैच आउट हो गए। वो तो दिनेश कार्तिक और anujrawat की 38 व 27 रन की पारी के दम पर यह टीम 173 पर पहुंची। 174 का टारगेट अपने घर में अब csk को चेज करना था। जाहिर सी बात है टारगेट बहुत ज्यादा बड़ा नहीं था। ऊपर से चेन्नई की टीम के खिलाड़ियों में जीतने का जज्बा कुछ अलग ही नजर आ रहा था। हालांकि ओपन करने आए दोस्तों कप्तान ऋतुराज Gaikwad खुद 15 पर आउट हो गए थे, लेकिन दूसरे छोर से रचिन रविंद्र की ताबड़तोड़ छक्के चौकों से भरपूर 37 रन की पारी इस टीम को जीत का नक्शा दिखा चुकी थी साफ तौर पर। बस खिलाड़ियों को आकर रन रेट मेंटेन करके रखना था और जिताना था। रहाणे ने 27 तो 22 डैरिल मिशेल ने लगाए और चौके छक्के ठोके। शिवम दुबे ने 28 गेंदों में 4 चौके एक छक्का लगाकर 34 रन बनाए। उधर रविंद्र जडेजा भी 17 गेंदों में एक छक्का लगाकर 25 रन बना चुके थे। अब दोस्तों इसी के दम पर जीत गई चेन्नई की टीम इस मुकाबले को 6 विकेट के अंतर से। लेकिन इस जीत के बाद ना सबसे ज्यादा खुश वो कप्तान है जो चेपोक के मैदान पे Dhoni के अलावा इकलौता ऐसा कप्तान बना है जिन्होंने csk के लिए मुकाबले को जीता है। पिछले दो कप्तान भी ऐसा नहीं कर पाए। दोस्तों ऋतुराज Gaikwad वाकई में भावुक थे और Dhoni के कदमों में जीत को समर्पित करते हुए इस 27 साल के युवा खिलाड़ी ने कहा, इस पहले मुकाबले को जीतने के लिए हमने उससे भी कई गुना ज्यादा मेहनत करी है जितना हमने पिछले सीजन में करी थी। मैं अच्छे से जानता हूं Dhoni भाई को, वो एक कप्तान कम है, बड़े भाई ज्यादा हैं, वो आपके कोच, मेंटोर सब कुछ हैं। एक ऐसे खिलाड़ी जो भगवान के रूप में वाकई में हमारी टीम में मौजूद हैं। उन्होंने मुझे कप्तानी के लायक समझा और मुझे चुना भी, क्योंकि वो जानते थे कि मैदान में एक ना एक दिन तो चेन्नई के लिए कोई चाहिए होगा और मैं खुद को बहुत सौभाग्यशाली मानता हूं कि उन्होंने मुझे चुना। लेकिन आज जो हम जीते हैं ना, ये जीत पूरी तरीके से धोनी भाई की है, उनकी वजह से हमें मिली है। मैदान में कप्तानी कैसे करते हैं इसका का भी मुझे नहीं पता था, लेकिन धोनी भाई ने पीठ थपथपा कर सारा प्रेशर भी अपने सर ले लिया और अपने कांधे सारी जिम्मेदारियां लेकर फील्डर्स को सेट भी किया, बल्लेबाजों और गेंदबाजों को प्रिपेयर भी किया। मैंने तो बस कप्तान होने की फॉर्मेलिटी निभाई है आज। उनसे सीखूंगा इस सीजन में ताकि आगे चलकर चेन्नई में उनकी कमी को पूरा कर पाऊं। जो होगा तो नहीं, लेकिन ये जीत धोनी भाई आपको समर्पित है और ऐसी सीजन की सारी जीतें व चेन्नई की छठी ट्रॉफी भी आपको ऐसे समर्पित होगी ताकि आप हमसे हमेशा जुड़े रहें। दोस्तों, ऋतुराज का ये बयान दिल जीतने वाला है।
अपने मुकाबले में जब धोनी के सामने आई किंग कोहली की पलटन, तब हुआ एक ऐसा जबरदस्त घमासान, पूरा क्रिकेट जगत हुआ दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर। फाफ डु प्लेसी के तूफान के बाद मुस्तफिजुर ने कराई चेन्नई की वापसी, फिर किंग के साथ मिलकर साथी बल्लेबाजों ने मचाया ऐसा तहलका, चेन्नई के मैदान पर चेन्नई के फैंस को किया है खामोश। तो आखिर ऐसा क्या हुआ गेंद और बल्ले के बीच हुए जबरदस्त घमासान में? किस खिलाड़ी ने बना डाले कितने रन, किसने ठोका सबसे तेज अर्धशतक, कोहली ने दिया कितने रनों का योगदान, कौन सा चेन्नई का गेंदबाज ले पाया सबसे अधिक विकेट। इस रोमांचक मुकाबले की रोंगटे खड़े कर देने वाली पूरी हाईलाइट हम आपको जरूर दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है धोनी और कोहली में कौन अपनी टीम को आईपीएल 2024 का चैंपियन बना पाएगा? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, आखिरकार वो घड़ी आ चुकी है जिसका हर कोई बेसब्री से इंतजार कर रहा था। इंडिया के त्योहार आईपीएल 2024 का बिगुल बज चुका है, जिसका स्वागत काफी धूमधाम से किया गया। चेन्नई के चेपॉक में बीसीसीआई ने भव्य ओपनिंग सेरेमनी का आयोजन किया था, जिसमें उन्होंने एक से बढ़कर एक सितारों को निमंत्रण दिया था, जिन्होंने आकर न केवल फैंस का काफी मनोरंजन किया बल्कि अपनी देशभक्ति का ऐसा नमूना पेश किया कि हर एक हिंदुस्तानी का दिल देशभक्ति और तिरंगे के रंग में रंग गया था। पूरी दुनिया इस मुकाबले के लिए बेकरार नजर आ रही थी। धोनी और कोहली के इस भिड़ंत में एक नया इतिहास फिर से लिखा जाना था। कुछ ऐसी ही उम्मीद हर एक आईपीएल फैन को थी। धमाकेदार आईपीएल ओपनिंग सेरेमनी के बाद जब टॉस के लिए दोनों टीमों के कप्तान फाफ डु प्लेसी के साथ ऋतुराज Gaikwad आए, तब कहीं ना कहीं फैंस को धोनी की कमी जरूर खली। लेकिन इस नए दौर में किस्मत ने बेंगलुरु के कप्तान फाफ डु प्लेसी का साथ दिया। उन्होंने टॉस जीता और मेजबान टीम चेन्नई के खिलाफ पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। एक बार फिर हर कोई इस तगड़े जंग के लिए तैयार हो चुका था। बेंगलुरु की तरफ से एक बार फिर किंग कोहली के साथ कप्तान फाफ डु प्लेसी की जोड़ी मैदान में गदर मचाने के लिए उतर चुकी थी। दूसरी तरफ पहले ही ओवर में गेंदबाजी से आग उगलने के लिए तैयार हो चुके थे धोनी के सबसे भरोसेमंद दीपक चाहर। हालांकि इस टूर्नामेंट की शुरुआत उन्होंने वाइड से की, यानी कि बिना कोई गेंद फेंके ही बेंगलुरु का खाता खुल चुका था। तो फिर पहली ही गेंद पर किंग कोहली ने सिंगल लेकर अपना पहला रन बनाया। हालांकि फाफ डु प्लेसी को दीपक चाहर ने काफी नचाया। पहले दो गेंदों पर तो उन्हें कुछ समझ में ही नहीं आया कि हो क्या रहा है। तीसरी गेंद पर भी वो पूरी तरीके से चकमा खा गए। ऐसा लगा था कि उनका विकेट गिरने ही वाला है, लेकिन ये खिलाड़ी भी किसी से कम नहीं है। पांचवी ही गेंद पर कवर को चीरते हुए उन्होंने एक जबरदस्त चौका लगाया और चेन्नई के अरमानों पर पानी फेरना शुरू कर दिया। हालांकि अंतिम गेंद पर दीपक चाहर ने वापसी करते हुए उन्हें केवल सिंगल दिया और पहले ओवर में बेंगलुरु की टीम ने 7 रन बना लिए थे।
अभी तक दोनों टीमों में से कोई भी एक दूसरे पर हावी नजर नहीं आ रही थी, लेकिन दोस्तों ये केवल एक गलत फहमी थी। दूसरा ओवर लेकर आए तुषार देशपांडे की पहली ही गेंद पर फाफ डु प्लेसी का बल्ला दहाड़ा। मिड विकेट के क्षेत्र में बेंगलुरु के कप्तान ने तुषार का स्वागत मैदान को चीरते हुए खतरनाक चौके से किया था, यानी कि इस युवा गेंदबाज के टूर्नामेंट की शुरुआत काफी खराब हुई थी। तो तीसरी गेंद पर खिलाड़ी वही, बस एरिया दूसरा था और इस बार कवर को डुप्लेसी ने निशाना बनाया और एक करारी कवर ड्राइव से चौका जड़कर उन्होंने नए नवेले कप्तान ऋतुराज के पसीने छुड़ाने शुरू कर दिए थे। चेन्नई के मैदान पर पिन ड्रॉप साइलेंस था, क्योंकि ये दोनों बल्लेबाज काफी बेदर्दी से उनके गेंदबाजों का शिकार कर रहे थे। हालांकि पिच में उतनी उछाल नहीं थी, तभी तो तुषार ने अगली दो गेंदों पर वापसी करी। चौथी और पांचवी गेंद पर डुप्लेसी पूरी तरीके से हक्का बक्का रह गए। एक बार तो गेंद उनके विकेट के बेहद करीब से निकली थी, वो क्लीन बोल्ड होने से बाल बाल बचे थे। चेन्नई को किसी भी कीमत पर विकेट चाहिए था, लेकिन अब तक उनका कोई भी प्लान काम नहीं किया। तो यहां तक कि तीसरा ओवर लेकर आए दीपक चाहर का स्वागत भी बेंगलुरु के कप्तान ने एक विध्वंसक चौके से कर कर अपनी तेवर Dhoni की पलटन को दिखा दिए थे। यहां तक कि दीपक चाहर पर भी दबाव साफ तौर पर दिख रहा था, तभी तो दूसरी गेंद पर उन्होंने जोरदार बाउंसर मारनी चाहिए और गेंद वाइड फेंक दिया। लेकिन दोस्तों ये तो केवल तूफान के पहले की शांति थी। उसके बाद तो बेरहमी से डुप्लेसी ने दीपक चाहर को आखिरी 3 गेंदों पर 3 खतरनाक चौके लगाकर इस गेंदबाज का करियर भी तबाह करने का मन बना लिया। केवल 3 ओवरों में ही बेंगलुरु की पारी 36 रनों तक पहुंच चुकी थी। महेंद्र सिंह Dhoni भी हैरान और परेशान थे, तभी तो आखिरी हार मानकर उन्होंने स्पिन के जादूगर महेश तीक्षणा को विकेट लेने की जिम्मेदारी थमाई। उन्होंने इसे बखूबी निभाना चाहा और चौथे ओवर में दोनों बल्लेबाजों को पूरी तरीके से बांधे रखा। यहां तक कि इस ओवर में इस गेंदबाज ने केवल 4 रन बनने दिए। 4 ओवर में बेंगलुरु की टीम 37 रनों तक पहुंच चुकी थी। हालांकि अब तक चेन्नई विकेट चटकाने में कामयाब नहीं हो पाई थी। हर एक गेंदबाज की उन्होंने कुटाई करने का मन बनाया था। पांचवां ओवर लेकर आए बांग्लादेशी सनसनी mustafizur_rahman आए थे, लेकिन उनका स्वागत भी दूसरी तरफ डुप्लेसी ने चौके से किया था। ऐसा लगा था कि इस गेंदबाज का अंजाम भी कुछ ऐसा ही होने वाला है, लेकिन तभी हुआ बड़ा चमत्कार। मुस्तफिजुर ने अपनी कटर गेंद के जाल में डुप्लेसी को फंसा लिया और एक बार फिर बड़ा शॉट खेलने के प्रयास में ये बल्लेबाज बाउंड्री पर खड़े फील्डर को अपना आसान सा कैच दे बैठा और आखिरकार चेन्नई को पहली सफलता हासिल हो चुकी थी। लेकिन बेंगलुरु के कप्तान ने अपना काम बखूबी किया। 23 गेंदों पर 8 चौके की बदौलत 35 रन बनाकर वो आउट हुए। अब 3 नंबर के पायदान पर रजत पाटीदार उतर चुके थे, लेकिन आते ही इस खिलाड़ी को मुस्तफिजुर ने पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और महज दूसरी ही गेंद पर Dhoni के दस्तानों में कैच करवाकर उन्होंने बेंगलुरु की कमर तोड़ दी थी। जहां 5 ओवर में बेंगलुरु की टीम केवल 41 रन बना पाई और उन्होंने अपने 2 बल्लेबाजों को गंवा दिया था। अब Virat Koli का साथ निभाने के लिए मैक्सवेल कदम रख चुके थे, लेकिन तभी कुछ ऐसा हुआ जिसने बेंगलुरु के फैंस की बोलती बंद कर दी। जी हां, पावर प्ले का आखिरी ओवर लेकर आए दीपक चहर ने मैक्सवेल का शिकार कर बेंगलुरु की टीम को तहस नहस कर दिया था। यहां तक कि इस खिलाड़ी को खाता भी खोलने का मौका नहीं मिला और एक के बाद एक लगातार 3 विकेट गिरते गए। 6 ओवर के पावर प्ले में बेंगलुरु ने 42 रन बनाकर अपने टॉप 3 बल्लेबाजों को गंवा दिया था। मैदान पर विराट कोहली के साथ बेंगलुरु के सबसे महंगे खिलाड़ी कैमरन ग्रीन की जोड़ी मौजूद थी। ऐसा लगा था कि बेंगलुरु 100 रन भी नहीं बना पाएगी, लेकिन विराट के साथ मिलकर साथी बल्लेबाजों ने एक ऐसा करिश्मा दिखाया कि बेंगलुरु ने आखिरकार गिरते पड़ते 150 रनों से भी अधिक का लक्ष्य चेन्नई को थमा दिया है। लेकिन दोस्तों, आपको क्या लगता है, धोनी और कोहली में कौन बनाएगा अपनी टीम को IPL 2024 का चैंपियन? कमेंट में जरूर बताइए।
दोस्तों, एक बार फिर से धोनी के ही चमत्कार, उनकी शानदार फील्डिंग और उनकी ही कप्तानी के साथ साथ दीपक चहर के तूफान और मुस्तफिजुर की तूफानी गेंदबाजी से चेन्नई की टीम ने RCB के परखच्चे उड़ा कर रख दिए।